भारत और जर्मेनी के बीच साथ में इंटर गवर्मेंटल कोंसलियेशन के अउसर पर आपका और आपके डेलिकेशन का हार्दिक स्वागत है। एक्सलेंसी ये आपकी तीसरी भारत यात्रा है और सौभगे से ये मेरे तीसरे कारकाल की पहली आईजीसी मिटिंग है। एक प्रकार से ये हमारी मित्रता का ट्रीपल सेलिबरेशन है। एक्सलेंसी, 2022 में बर्लिन में हुई पिछली आईजीसे के दोरान हमने द्वी पक्षिय सहयोग के लिए महत्वपुन निर्ने लिये थे। दो सालों में हमारी स्टेटेजिक पार्टरशिप के विभिन क्षेत्रों में उत्साजनक प्रगती हुई है। रक्षा, टेक्नोलोजी, एनरजी, ग्रीन एंड सस्टेनेबल डेवलप्मेंट जैसे खेत्रों में बढ़ता सहयोग आपसी विश्वास का प्रतिक बना है। एक्सलेंसी, बिश्व, तनाव, संगर्शों और अनिश्रित्ता के दौर से गोजर रहा है। इंडो पसिविक शेत्र में रूल अफ लौ और फ्रिडम अफ नविगेशन को लेकर भी गंभीर चिंताए हैं। ऐसे समय में भारत और जर्मनी की स्टाटेजिक पार्टरशिप का मजबूत एंकर के रूप में उभरी हैं। ये एक टांजेक्शनल रिलेशन नहीं है। ये दो समर्त और ससक्त्व डेमोक्रेसी की ट्रांस्फर्मेशनल पार्टरशिप है। एक ऐसी पार्टरशिप जो पैस्ट्रिक जगत और मानोता के स्टेबल, सिक्योर, सस्टेनेबल फ्यूचर के निर्माण में योगदान दे रही है। इस समन्द में पिछले हपते आपने जो फोकस और इंडिया स्ट्रेजी जारी की है, उसका स्वागत है। एक्सलेंसी, मुझे खुशी है कि अपनी पार्टरशिप को एक्सपांड और एलिवेट करने के लिए हम कई नए और महतोपुन इनिसेटिव ले रहे हैं। होल अप गवर्मेंट से होल अप नेशन की अपरोच की और बढ़ रहे हैं। दोनों देशों की इंडिस्ट्री, इनोवेटर्स और युवान टेलेंटेर को जोड रहे हैं। टेक्नोलोजी का डेमोक्रिजाज़ाजिशन हमारी साहजा प्रतिवर्दता है। आज रोड मैप और इनोवेशन एंड टेक्नोलोजी जारी किया जा रहा है। इससे आर्टिफिशल इंटर्जिशन्स, सेमिकंडॉक्टर्स और क्लीन एनर्जी जैसे महतोपुण छेत्रों में हमारा क्रॉलोबरेशन और स्रद्रड बनेगा। अभी हमने जर्मन बिजनेस की एशिया प्रसिविक कांफरेंट में भाग लिया। कुछ देर में हम सीयोज फ़र्म में भी भाग लेंगे। इससे हमारे आर्थिक सहयोग को बन मिलेगा। हमारी अर्थिववस्ताओं को डावर्थिभाई करने और डी रिस्क करने के प्रहासों में भी गति आएगी। और सिक्योर, रिलाबल और ट्रस्टेट सप्लाई बेल्यू चेन खड़ी करने में मदद मिलेगी। क्लाइमिट के विशे में हमारी प्रतिवद्धता के अनुरूप हमने ग्लोबल स्थर पर रिनुड़वल एनर्जी के निवेश पर उसके लिए प्रेट्फरम बनाया है। और आज ग्रीन हाइड्रोजन रोडवेप भी जारी किया है। हमें खुची है कि भारत और जर्मनी के बीच सिक्षा, स्कीलिंग और मोबिलिटी पर काम चल रहा है। जर्मनी द्वारा जारी की गई है। स्कील, लेबर, मोबिलिटी स्ट्रेटिजिका स्वागत है। मेरा विश्वास है कि आज की मिटिंग हमारी पार्टरशिप को नई उंचाई पर ले जाएगी।